Jaipur में हरमाड़ा थाना पुलिस ने लॉकडाउन के चलते ऑपरेशन क्लीन स्वीप के तहत कार्रवाई करते हुए हथकड़ शराब बेचने के आरोप में एक आरोपी को गिरफ्तार किया है। आपको बता दें कि आरोपी के कब्जे से पुलिस ने 20 लीटर अवैध हथकड़ शराब बरामद की। थाना प्रभारी रमेश सैनी ने इस पर बताया कि आरोपी मोनू सांसी गोविंदगढ़ निवासी को गिरफ्तार कर लिया गया है। आरोपी से फिलहाल पूछताछ की जा रही है। वहीं पुलिस पिछले दो दिन में 100 लीटर से ज्यादा अवैध शराब बरामद कर चुकी है और साथ ही में चार लोगों को भी पुलिस ने गिरफ्तार किया है। लगातार इलाके में पुलिस की ताबड़तोड़ कार्रवाई जारी है।